आप सभी का स्वागत है UP Academy for Civil Services में। यूपी पीसीएस हो, आरओएआरओ हो या फिर सबसे तीसरी चीज़ बीई हो या फिर वो एग्ज़ाम हो जिसमें लिखा जाता है एपीओ का एग्ज़ाम हो जिसमें पत्र लेखन ज़रूर आता है, तो एक प्रश्न फिक्स आता है। आप किसी भी एग्ज़ाम में देखिएगा हर साल या तो आएगा सरकारी या आएगा अर्ध सरकारी या आएगा दोनों में अंतर। तो ये चीज़ तो फिक्स है। तो सरकारी में पढ़ा चुका, अर्ध सरकारी पढ़ा चुका, अगर वो दोनों नहीं आया तो ये कंफर्म है कि दोनों में अंतर जरूर आ जाएगा। ये यूपी पीसीएस की खास बात है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यूपी पीसीएस का पेट क्वेश्चन क्या हो गया, या तो आ, आ जाएगा सरकारी पत्र या आ जाएगा अर्ध सरकारी पत्र या दोनों के बीच में अंतर। तो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं दोनों के बीच में गजब के अंतर। दस नंबर का आता है, ऐसा छोटा मोटा नहीं है, तो आपको उसी हिसाब से अंतर भी लिखने पड़ेंगे। तो चलिए, एक तरफ मैंने लिख दिया शासकीय पत्र, दूसरी तरफ लिख लिया अर्धशासकीय पत्र या फिर डेमी ऑफिशियल लेटर। डीओ का मतलब demi official letter, DO letter short में कहा जाए तो। तो चलिए सबसे पहले से, अब आप ऐसा नहीं कि ऐसे ही इतने लाइन, मैंने ये शॉर्ट में लिख रखा है ताकि मैं आपको समझा सकूं। आप इसको थोड़ा सा लंबा करके लिखिएगा। जैसे मैं बता रहा हूँ, यह पद्य सामान्य उद्देश्य से भेजे जाते हैं। आमतौर पे जो सरकारी पत्र होते हैं नॉर्मल उद्देश्य से कि भैया ये काम चल रहा है, आपको जानकारी दे दिया, ये काम करना है, कोई काम के विषय में बताना है, ये सामान्य उद्देश्य से, याद रखिएगा ये पत्र सामान्य उद्देश्य से भेजे जाते हैं। लेकिन जो दूसरे पत्र होते हैं ये विशेष उद्देश्य से भेजे जाते हैं। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था, एक, आ, इसका नमूना बताया था और नमूना देते समय मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था क्या शहर में एकाएक दंगा हो रहा है, उससे बचने के लिए आइए बैठक करते हैं। तो कुछ ना कुछ विशेष उद्देश्य से ही किया जाता है। याद रखिएगा अर्धशासकीय पत्र का उद्देश्य विशेष रहता है, पहला। दूसरा अंतर, ये पूर्णतः औपचारिक प्योर फॉर्मल लेटर क्या होता है, सरकारी पत्र। पूर्णतः औपचारिक का मतलब प्योर, कोई भी फर्जी बात इधर उधर की नहीं, सिर्फ काम की बात होगी, वो औपचारिक। लेकिन ये जो होता है आमतौर पे 90 मतलब प्रायः 90% से ज़्यादा का मतलब आमतौर पे अनौपचारिक ही होता है। मैंने आपको बता दिया था अर्ध सरकारी पत्र क्या होते हैं। काम सरकारी होता है इसमें, लेकिन तरीका क्या होता है, पत्र का लेटर राइटिंग का तरीका क्या होता है, अनौपचारिक। मतलब काम हम सरकारी कराना चाहते हैं लेकिन हम लिखते हैं प्रिय भाई, दोस्त, यारी दोस्ती में काम कराते हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है, प्रायः अनौपचारिक, ये पूर्णतः औपचारिक, ये सबसे बड़ा अंतर। तो दो अंतर। तीसरा अंतर, ये अनात्मीय ढंग से, मतलब आप इसमें कोई इमोशन, कोई भी इमोशन नहीं जुड़ा है, यहाँ पे इमोशन जुड़ा रहता है। याद रखिएगा सरकारी पत्र पूर्णतः अनात्मीय ढंग से लिखे जाते हैं। अनात्मीय का मतलब कोई भी ऐसा नहीं कि यार भाई यार प्लीज़ कर देना, ऐसा कुछ नहीं। प्योर सरकारी मतलब बिल्कुल भी फर्जी बातें कुछ नहीं। प्योर सरकारी का मतलब कोई फीलिंग्स नहीं रहेंगी इन सरकारी पत्रों में। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, आत्मीय ढंग से फीलिंग्स रहेंगी, फीलिंग्स के साथ यार देख लो यार, आ जाओ यार, इस टाइप का। अगला, हमेशा अन्य पुरुष या प्रथम पुरुष की शैली में लिखे जाते हैं। और यहाँ पे क्या होता है, ये मध्यम पुरुष में, जैसे मैं यार तुमको बता रहा हूँ, आप कर दीजिए, मैं कर दूं, आप कर, मतलब ये मध्यम या अन्य पुरुष में लिखे जाते हैं। अगला, ये प्रथम पुरुष में लिखे जाते हैं, याद रखिएगा, अन्य का मतलब प्रथम पुरुष में, ठीक है। अगला आ जाइए, ये सरकारी अधिकारी के पदनाम से भेजा जाता है। ऐसा नहीं कि राजेश जी, राजेश जी नहीं, उस आदमी का पद का नाम, यह सरकारी अधिकारी के पद नाम से भेजा जाता है। लेकिन यहाँ क्या होता है, व्यक्तिगत नाम से, अरे राजेश श्रीवास्तव जी, अरे भैया, नाम नाम लिख दीजिए कुल मिला के। अगला, संबोधन। जब हम किसी को संबोधन करते हैं तो सरकारी पत्र में महोदय लगाते हैं। जैसे प्रिंसिपल को पत्र लिखना है तो महोदय लिखेंगे, लेकिन यहाँ पे क्या लगाते हैं, सबसे पहले प्रिय श्री या प्रिय श्रीमती, और उसके बाद लिखते हैं उपनाम। ऐसा नहीं कि राजेश शुक्ला जी, शुक्ला जी, ठीक। और याद रखिए, जब ये पत्र खत्म होता है तो लिखते हैं भवदीय, लेकिन इधर का पत्र खत्म होता है तो लिखते हैं भवनिष्ठ या फिर आपका। ये फीलिंग वाला वर्ड है, ये विदाउट फीलिंग। और लास्ट, भवदीय के बाद कुछ नहीं लिखा जाता ऑफिशियल लेटर में, लेकिन अनऑफिशियल लेटर में भवदीय लिखा जाता है दाहिने तरफ, और उसके जस्ट नीचे बाईं तरफ लिखा जाता है जिसको आप लेटर भेज रहे हैं प्रेषिती का नाम एवं उसका पदनाम पता पूरा, वो लिखा जाता है इसमें अनऑफिशियल में। तो इतने अंतर होते हैं, आपने इतना लिख दिया बहुत है, आपको पूरे नंबर मिलेंगे। और कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर बताइएगा। ये सबसे पेट क्वेश्चन है, देखिए हर एग्जाम्स का ज़रूर आ जाता है। Thank you so much.